KPI ग्रीन का स्टॉक अभी टाइम पे देखेंगे तो सेवन एटी एट रुपीज़ का चल रहा है। काफ़ी पैसा इसने बना के दिया था अपने इन्वेस्टर्स को, अभी भी काफ़ी पैसा बना के दिया हुआ है जो इसमें बने हुए हैं। बेसिक फंडामेंटल्स देखेंगे तो प्रमोटर्स की होल्डिंग अच्छी है, लेकिन जो मैंने सर्कल किया है वो पूरा का पूरा प्लेज किया हुआ है। आई मीन अराउंड 50 परसेंट के आसपास प्रमोटर्स की होल्डिंग है, लेकिन उसमें से 50 परसेंट इन्होंने गिरवी रखा हुआ है। डेट काफ़ी ज़्यादा है कंपनी के ऊपर, जो कि ऑब्वियसली इस हालत से पता चल रहा है। तो नो डाउट कंपनी रिस्की है। अब इसमें रिस्क क्यों नहीं है ये अगर आपको लगता है तो कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताना, लेकिन मैं इस तरह की कंपनी में इन्वेस्ट नहीं करता, ठीक है। जिस भी कंपनी में फाइव परसेंट से ज़्यादा की प्लेजिंग होती है प्रमोटर्स की, मैं उसमें एंट्री लेने से थोड़ा सा डरता हूँ। बाकी अगर इन्वेस्टर्स पोर्टफोलियो में आके चेक करेंगे तो यहाँ पे प्रमोटर्स ने अपना स्टेक निकाला है जो कि गया है एफआईआई के पास और डीआईआई के पास, तो कोई नेगेटिव बात ये नहीं है, ठीक है। बात करेंगे इसके क्यू टू रिजल्ट्स की, तो अभी वो रिजल्ट्स आए नहीं हैं, वो अगर आ जाते हैं और बहुत अच्छे रहते हैं तो आप इसके बारे में सोच सकते हो। अदरवाइज इसका अगर आप सी ए जी आर देखोगे, प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे, तो जैसा कि मैंने बोला बहुत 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 ज़्यादा पैसा बना के इस कंपनी ने दिया है। तो कोई भी कंपनी जो बहुत ज़्यादा रिस्की हो उस कंपनी में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होने के चांसेस भी होते हैं, राइट। अब I don't know for what reason, लेकिन मुझे स्क्रीनर पे अभी फ़िलहाल इसका चार्ट दिखाई नहीं दे रहा, तो इसीलिए हम लोग आ गए हैं ब्रोकर के ऐप पे और यहाँ पे हमको दिखाई दे रहा है मंथली कैंडल्स का चार्ट, ओके। और ये जो गिरावट है ये कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं है, बस यहाँ पे एक सपोर्ट था, राइट, उसी सपोर्ट पे ये अभी आया था और वापस ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो लास्ट मंथ जो हमारा मंथली SIP लेवल का इसमें टारगेट था वो अराउंड 700 के आसपास था, जिसको इसने हिट नहीं किया। इस महीने ये टारगेट छः सौ तीस रुपये का है, ठीक है। नवंबर में सिक्स थर्टी रुपीज़ का इसका मंथली SIP लेवल का टारगेट है, जो कि मैं कंसिडर नहीं कर रहा। रीज़न मैंने आपको बता दिया है।